तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के हिंदी का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है usne kaha tha. देखिए बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है। लास्ट में जो है ना आप लोग भावनाओं में बह जाएंगे, मतलब बहुत ज़्यादा लास्ट में जो है ना इमोशनल कर दिया है ये कहानी। ये चैप्टर क्या है, एक कहानी है, ठीक। चैप्टर का टाइटल थोड़ा अजीब लग रहा है, आप लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा कि usne kaha tha मतलब क्या, इसका मतलब क्या है। लेकिन हाँ याद रखिएगा, चार क्वेश्चन, ये जो कहानी है चार क्वेश्चन पर बेस्ड है। अगर चार क्वेश्चन का अगर आंसर आप लोगों को मालूम चल जाता है तो आप लोगों को पूरी कहानी समझ में आ जाएगी कि आखिर इस चैप्टर में क्या कहानी बताई गई है। पता है वो चार क्वेश्चन क्या है? usne kaha tha मतलब किसने कहा था, क्या कहा था और किससे कहा था, और जिससे कहा था उसने क्या किया। ये चार क्वेश्चन। चैप्टर का क्या नाम है, usne kaha tha। पहला क्वेश्चन ये है कि किसने कहा था, क्या कहा था। तीसरा क्वेश्चन है किससे कहा था, और चौथा क्वेश्चन है कि जिससे कहा था उसने क्या किया। ये चार क्वेश्चन का अगर आप लोग को आंसर मालूम चल जाता है ना तो आप लोग को पूरी कहानी जो है ना यूँ चुटकियों में समझ में आ जाएगी। ऐसे आप कोई फिल्म नहीं देखते हैं कि पहले बचपन की कहानी दिखाई जाती है और उसके बाद से डायरेक्ट बहुत सालों के बाद लेकर चला जाता है, यानी कि 25 साल के बाद की कहानी अब डायरेक्ट दिखाई जाती है कि 25 साल के बाद क्या हुआ, और फिर 25 साल के बाद कुछ ऐसी मोमेंट आती है कि फिर से बचपन की कहानी दिखाई जाती है कि आखिर बचपन में क्या हुआ था। बिल्कुल उसी तरह ये कहानी है, ये भी फिल्म ही की तरह आप लोग समझिएगा। पहले बचपन की कहानी बताई गई है और फिर डायरेक्ट 25 साल के बाद लेकर चला गया है, ठीक है। 25 साल के बाद क्या हो रहा है वो सारा चीज़ बताया गया है, और फिर उसी 25 साल के बाद जो कहानी बता रही है उसी में एक ऐसा मोमेंट आ जाता है जिसकी वजह से पीछे की कहानी भी बताई गई है, फिर से वापस पीछे लेकर आ गया है बचपन की कहानी, ठीक है। तो इस तरह का बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये चैप्टर है, ठीक है। क्या है ये चैप्टर, एक कहानी है, याद रखिए, क्योंकि पिछला चैप्टर हम लोग पढ़े थे वो एक निबंध था, बातचीत फर्स्ट चैप्टर था ना आप लोगों का, वो एक निबंध था। ये दूसरा चैप्टर है usne kaha tha, ये एक कहानी है, और इस चैप्टर के यानी कि इस कहानी के राइटर लेखक कौन है, वो है chandradharsharmaguleri, ठीक है। तो राइटर के बारे में हम लोग बाद में पढ़ेंगे। हो सकता है कि अगर ये कहानी मैं आप लोग को बताने लगूँ तो बहुत ही लंबा वीडियोस बन जाए, तो इसीलिए मतलब chandradharsharmaguleri के बारे में मैं आप लोगों को नेक्स्ट पार्ट, देखिए ये चैप्टर नंबर टू का Part_1 है जिसमें मैं आप लोगों को डायरेक्ट चैप्टर ये पूरी कहानी समझा दे रही हूँ, यानी कि usne kaha tha ये चैप्टर पढ़ा दे रही हूँ, ठीक। और उसके बाद से इसका जो सेकेंड पार्ट आएगा, चैप्टर टू का जो सेकेंड पार्ट आएगा, उसमें मैं आप लोगों को chandradharsharmaguleri यानी कि लेखक के बारे में सारी डिटेल्स बता दूंगी, ठीक है। तो ये Part_1 है चैप्टर नंबर टू का। तो चलिए मैं आप लोगों को ये कहानी की शुरुआत करती हूँ और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कहानी है, इसको हम लोग समझते हैं कि आखिर इस कहा ये किस तरह का कहानी और क्या क्या बताया गया है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा। देखिए ये कहानी जो है ना अमृतसर की है, याद रखिएगा। कहाँ की कहानी बताई जा रही है? अमृतसर की। लेकिन हाँ, चैप्टर की शुरुआत में थोड़ा अमृतसर की तारीफ़ की गई है। और वैसे जब आप लोग चैप्टर पढ़ेंगे ना तो ये बहुत ही लंबा चैप्टर है, बहुत ही लंबा, पांच भागों में डिवाइड है, ये पांच खंडों में विभाजित है। ठीक, चैप्टर पढ़ते पढ़ते आप लोगों को नींद लगने लगेगा। और वैसे थोड़ा मतलब आप बोल सकते हैं देहाती गांव, जिस तरह गांव देहात में लोग बात करते हैं ना, उस तरह की लैंग्वेज का यूज़ किया गया है इस चैप्टर में। ठीक, तो आप लोग एक बार पढ़ कर देख लीजिएगा अगर बुक है तो। लेकिन बहुत ही लंबा चैप्टर है, इसीलिए मैं आप लोगों को एकदम शॉर्ट कर और बहुत ही अच्छे हर एक टॉपिक बता रही हूँ। ठीक, आप लोगों का एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक, देखिए सबसे पहले इस चैप्टर की शुरुआत में ये अमृतसर की तारीफ़ की गई है, अमृतसर के लोगों के बारे में तारीफ़ की गई है। ये जान लीजिए, हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे, तो मैं नहीं चाहती आप लोग का कोई भी क्वेश्चन छूटे। ठीक है, तो बताया गया चैप्टर के शुरुआत में कि बड़े बड़े शहरों के जितने भी लोग रहते हैं या फिर छोटे छोटे गली मोहल्ले के, उनकी बातों में थोड़ा झोल झाल दिखाई देता है, मतलब उलझ कर बातें करते हैं, गुस्सा में बातें करते हैं। मान लीजिए रास्ते से कोई जा रहा है, उधर से कोई इंसान दौड़ते हुए आया और टकरा गया, तो बोलेंगे अंधे हो, दिखाई नहीं देता है, देख कर नहीं चलना चाहिए, मतलब इस तरह गुस्सा में बातें करते हैं। तो उन लोगों को अमृतसर के लोगों से सीखना चाहिए कि बातें कैसे की जाती हैं। जितने भी अमृतसर के लोग रहते हैं ना, उनके बातों में गुस्सा झोल झाल आप नहीं देखेंगे। ठीक, वो बहुत ही सीधा बातें करते हैं और प्रेम पूर्वक बातें करते हैं। जा रहे हैं रास्ते में अगर कोई आ गया सामने तो बहुत ही प्यार से हटाएंगे, बोलेंगे कि हट जाओ खालसा जी, हट जाओ भाई जी, जाने दो लाला जी, इस तरह मतलब बहुत ही प्रेम पूर्वक बातें करते हैं। ठीक है, बार बार हॉर्न, गाड़ी का हॉर्न मारने पर भी अगर सामने औरत है कोई और नहीं हट रही है तो गुस्सा नहीं होते हैं। पता है क्या बोलते हैं? एक मिनट में आप लोगों को पढ़ कर बता दे रही हूँ कि क्या बोलते हैं। ठीक है, बहुत मतलब अमृतसर के लोगों की तारीफ़ की गई है। बार बार अगर हॉर्न मारने पर अगर सामने औरत है, अगर नहीं हट रही है तो देखिए क्या बोलते हैं वो लोग, गुस्सा होने के बजाय बोलते हैं कि हट जा जीड़े जोगिए, हट जा कर्मा वालिए, हट जा पुता प्यारिए, बस जा लंबी वालिए। देखिए इसका मतलब होता है कि तू जीने योग्य है, तू भाग्य वाली है, पुत्रों की प्यारी है और लंबी उम्र तेरे सामने खड़ी है। तू क्या चाहती है कि तू मेरे गाड़ी के नीचे आ जाए, इसीलिए तू हट जा, तू भागों वाली है, तू पुत्रों की प्यारी है और तेरी लंबी उम्र है, इसीलिए तू हट जा, मेरे सामने से हट जा और मुझे जाने दे। तो ये अमृतसर के लोगों की तारीफ़ की गई है। और तब आप लोगों का ये जो कहानी है इसका शुरुआत होता है आप लोगों के बुक में। ठीक, तो चलिए मैं आप लोगों को अमृतसर के लोगों के बारे में तो तारीफ़ कर दी, अब मैं आप लोगों को कहानी की शुरुआत करती हूँ। देखिए इस कहानी का जो प्रमुख पात्र है यानी कि मेन कैरेक्टर, मेन कैरेक्टर को उर्दू में कहते हैं मरकज़ी किरदार, जिस पर कहानी लिखा गया हो, वह है बारह साल का एक लड़का जिसका नाम रहता है लहना सिंह। ठीक है, यानी कि usne kaha tha नाम की कहानी का प्रमुख पात्र, मेन कैरेक्टर जिस पर कहानी लिखी गई है, वह कौन है? बारह साल का एक लड़का जिसका क्या नाम है? लहना सिंह। लहना सिंह पर ही ये पूरी कहानी लिखी गई है। ठीक, मेन कैरेक्टर यही है। और उसके बाद से एक लड़की रहती है आठ साल की, जिसका नाम नहीं बताया गया है।
नाम नहीं कहीं पर भी, मतलब लड़की का नाम कहीं पर भी नहीं है, सिर्फ 8 साल की लड़की बताया गया है कि वो 8 साल की लड़की रहती है। और ये जो दोनों हैं ये अमृतसर में ही मतलब मामा के घर आए रहते हैं। ये जो लहना सिंह है 12 साल का लड़का, ये अमृतसर आया रहता है अपने मामा के घर रहने के लिए। ये अमृतसर जो है इसके मामा का घर है। और उसके बाद से लड़की भी जो है ना ये भी अपने मामा के घर ही आई रहती है रहने के लिए, ठीक। दोनों अपने मामा के घर आए रहते हैं, ठीक है। और उसके बाद से दोनों जो है ना धर्म, दोनों का धर्म क्या है, सिख, दोनों सिख रहते हैं, ठीक है। और ये जो लहना सिंह है एक दुकान पर जाता है मामा के केश धोने के लिए, दही खरीदने के लिए। क्या खरीदने के लिए? दही खरीदने के लिए जाता है, मामा का केश धोने धोना रहता है तो, तो एक दुकान पर जाता है। और उसी दुकान पर ये जो 8 साल की लड़की है वो भी जाती है रसोई के लिए बढ़िया खरीदने के लिए, ठीक है। रसोई का कोई ये आप बोल सकते हैं इंस्ट्रूमेंट होगा बढ़िया, I don't know बढ़िया किसे कहते हैं, बट मतलब ये किचन में ही किसी किचन का ही कोई चीज़ होगा, कोई सामान होगा बढ़िया। ये थोड़ा मतलब आप बोल सकते हैं शुद्ध गांव देहात का लैंग्वेज यूज़ किया गया है ना चैप्टर में, ठीक। तो बढ़िया नहीं मालूम है, बट कोई रसोई का ही सामान होगा, किचन का कोई सामान होगा, खाना बनाने वाला, ठीक है। तो लड़का जो है लहना सिंह 12 साल का, ये मामा के केश धोने के लिए उस दुकान पर दही खरीदने के लिए गया रहता है और लड़की जो है ना रसोई के लिए बढ़िया खरीदने के लिए उसी दुकान पर गई रहती है। तो वो दुकानदार है इन दोनों का सामान निकालने निकालता है और उसके बाद से सारा मतलब पैसा जोड़ता है। तब तक जो है ना ये लहना सिंह लड़की से पूछता है कि तेरा घर कहाँ है, मतलब इस तरह दोनों खड़ा रहते हैं चुपचाप। और उसके बाद से दुकानदार तो मतलब अपना आ, क्या करता है, कैलकुलेशन करता है कितना हुआ टोटल पैसा, और सामान निकाल निकाल कर देता है। तब तक जो है ना लहना सिंह लड़की से बोलता है कि तेरा घर कहाँ है, तो लड़की बोलती है मेरा घर तो मगरे में है और तेरा घर कहाँ है, तो लड़का बोलता है मेरा घर मांझे में है, ठीक है। तो तू यहाँ कहाँ आई है, तो लड़की बोलती है मैं अपने मामा के यहाँ आई हूँ। तो ये भी बोलता है कि मैं भी अपने मामा के यहाँ आया हूँ, ठीक है। और उसके बाद से वो जो दुकानदार है दोनों का सामान दे दिया, दोनों पैसा दे दिए और दोनों अपना अपना सामान लेकर रास्ते में जाने लगे। दोनों एक ही साथ जा रहे थे रास्ते में। तभी जो है ना लहना सिंह वो जो 8 साल की लड़की है उसकी जान बचा दिया, तांगे के नीचे आने से बचा लिया। तांगा मतलब समझते हैं ना, पहले की गाड़ी वही थी, एक जगह से दूसरी जगह तांगे से ही लोग जाया करते थे। घोड़ा का बना रहता था, घोड़े के पीछे तांगा लगा दिया जाता, उसी पर बैठते थे लोग और घोड़ा दौड़ता था, जितना ही तेज़ दौड़ेगा उतना ही जल्दी आप लोग पहुँचेंगे, ठीक है। अभी के ज़माने में ना तो साइकिल, मोटरसाइकिल और कार आ गया है, लेकिन पहले के ज़माने में तांगा ही हुआ करता था। तांगे से एक जगह से लोग दूसरे जगह जाते थे, ठीक है। तो मतलब ये जो लड़की है मतलब वो देख नहीं रही थी कि पीछे तांगा है और मतलब वो तांगे के नीचे आ ही जाती और उसकी मतलब मौत हो जाती, लेकिन तभी जो है ना लहना सिंह उस लड़की को बचा लेता है और ख़ुद उस तांगे के नीचे चला जाता है और घोड़े के जो पैर है ना उस लहना सिंह के ऊपर पड़ जाता है, मतलब जो है ना लहना सिंह जख्मी हो जाता है और जख्मी होकर लड़की का जान बचा लेता है। और उसके बाद से फिर कुछ दिन के बाद जो है ना लहना सिंह उस लड़की से मिले और बोले कि तेरी कुरमाई हो गई क्या, तेरी, देखिए कुड़माई का मतलब होता है सगाई। तो लहना सिंह जो है ना लड़की से पूछे तेरी कुड़माई हो गई क्या, यानी कि तेरी सगाई हो गई क्या, क्योंकि लहना सिंह जो है ना उस लड़की से सच्चा प्रेम करते थे। तो लड़की धत कहकर और शर्मा कर भाग गई। ठीक, फिर जो है ना जब भी, भी ये लोग मिलते, ये लोग हमेशा मिलते रहते थे, कभी चाय वाले के दुकान पर, कभी दूध वाले के, कभी हलवाई के दुकान पर, ये हमेशा एक दूसरे से मिलते रहते थे। और जब भी, भी लहना सिंह इस लड़की से मिलता था तब यही एक सवाल करता था कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, यानी कि तेरी सगाई हो गई क्या। और लड़की जो है ना वही बात धत कहकर और शर्मा कर भाग जाती थी। मतलब जब भी, भी लहना सिंह लड़की से मिलता पूछता तेरी कुड़माई हो गई क्या, और लड़की धत कहकर और भाग जाती शर्मा कर। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि जब लहना सिंह उस लड़की से मिला तो पूछा कि तेरी कुड़माई हो गई क्या। इस बार जो है ना वो लड़की धत कहकर शर्मा कर नहीं भागी, उस वक्त बोली हाँ हो गई मेरी कुड़माई, दिखाई नहीं देता मैं रेशम का सालू ओढ़ी हूँ, यानी कि रेशम का चुनरी ओढ़ी हूँ, उसके बाद से कपड़ा पहनी हूँ, दिखाई नहीं देता है तुमको। तो लड़का जो है ना लहना सिंह, इस दिल, इसका दिल टूट जाता है, बोलता है कि यार कब हुई तुम्हारी कुड़माई। तो लड़की बोलती है कि कल ही तो हुई थी मेरी कुड़माई। ठीक है, और उसके बाद से ये लड़की कहकर चली जाती है और उसके बाद से भाई लहना सिंह, लहना सिंह का तो दिल टूट जाता है, उन जिससे वो सच्चा प्रेम करते थे उसकी सगाई हो गई। अब ये गुस्से में आ जाते हैं और गुस्से में जाते हैं अपने घर, और रास्ते में एक लड़का दिखाई देता है, उसको ढकेल कर मोरी में गिरा देते हैं। मोरी मतलब समझते हैं नाला, गांव देहात में कहते हैं नाला को मोरी कहते हैं, ठीक। तो उसी तरह है ये जो लहना सिंह है बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए थे। गुस्से में इंसान इधर उधर का सामान इधर उधर फेंकता रहता है, उसी तरह जो है ना लहना सिंह गुस्से में आ गए थे और घर जा रहे थे गुस्से में। तब तक रास्ते में एक लड़का है, उसको ढकेल दिए, मोरी में गिर गया। उसके बाद से एक कुत्ता को जो है ना पत्थर मारे, और उसके बाद से एक ठेले वाला था उस पर दूध गिरा दिए, और एक लड़की, एक औरत जो है नहा कर आ रही थी उससे टकरा गए। तो वो औरत बोली कि अंधे हो, दिखाई नहीं देता है, ठीक है। उसके बाद से मतलब बहुत ज़्यादा ये गुस्से में आ गए थे और इनका बेचारा दिल टूट गया था। अब उसके बाद से यहीं पर ये कहानी रोक दी गई है। अब आगे क्या हुआ, अब तो वो लड़की की सगाई हो गई, उसकी शादी हो गई और वो चली गई अपने ससुराल। उसके बाद से अब जो है ना डायरेक्ट आप लोगों को ये कहानी जो है ना 25 साल के बाद की बताई गई है। अब ये कहानी अब यहीं तक स्टॉप कर दीजिए, जहाँ तक मैं आप लोग को बताई वो लड़का का दिल टूट गया, आप अपने घर चला गया गुस्से में। अब डायरेक्ट आप लोग को लेकर चला गया है 25 साल के बाद। अब 25 साल के बाद क्या होता है अब ये सुनिए। पच्चीस ट्वेंटी फाइव ईयर्स लेटर, यानी कि 25 साल के बाद लहना सिंह जो है ना उस लड़की को भूल जाता है कि उसकी ज़िंदगी में कोई 8 साल की लड़की थी, मतलब पूरी तरीके से भूल जाता है, मतलब इसको मालूम भी नहीं रहता है कि इसकी ज़िंदगी में कोई लड़की थी। और ये क्या बन जाता है, 77 राइफल्स का जमादार, यानी कि इंडियन, मतलब ये फ़ौजी बन जाता है, इंडियन आर्मी, ठीक है, भारतीय <laughs> हिंदुस्तान का जो है ना एक फ़ौजी बन जाता है लहना सिंह, 77 राइफल का जमादार बन जाता है, जमादार, ठीक। और उसके बाद से ये ना अपने घर पर सात दिनों के लिए छुट्टी पर आया रहता है, वो ज़मीन जायदाद का थोड़ा केस सुलझाने के लिए, ठीक है। तभी जो है ना रेजिमेंट से ऑफिसर का फ़ोन आता है लहना सिंह के पास। लहना सिंह के पास कॉल आता है और वो जो ऑफिसर है वो कहता है कि देखो फर्स्ट वर्ल्ड वार यानी कि प्रथम विश्व विश्व युद्ध जो है ना वो स्टार्ट हो गया है, तुमको जल्दी लुधियाना आना पड़ेगा युद्ध करने के लिए, यानी कि जंग लड़ने के लिए, तुम चलो आ जाओ, ठीक है। तो अब जो है ना यहाँ पर लहना सिंह अब लुधियाना जाता है फर्स्ट वर्ल्ड वार में, यानी कि युद्ध लड़ने के लिए। किसके खिलाफ हो रहा था? तो जर्मनी के विरुद्ध भारत के सेना को युद्ध लड़ना था, ठीक है, जर्मनी के खिलाफ लड़ना था, ठीक है। तो ये जो है लहना सिंह जा रहा था। तभी जो है ना एक याद रखिएगा सूबेदार थे, सूबेदार हजारा सिंह, मतलब ये लहना सिंह तो ये जमादार थे, इससे बड़े पोस्ट पर थे ये सूबेदार, सूबेदार हजारा सिंह। और सूबेदार हजारा सिंह और लहना सिंह एक दूसरे के दोस्त रहते हैं और सूबेदार हजारा सिंह जो है ना लहना सिंह को बहुत ज़्यादा मानते रहते हैं, ठीक है। और सूबेदार का सूबेदार हजारा सिंह की सिंह का बेटा एक रहता है बोधा सिंह, याद रखिएगा, हजारा सिंह का बेटा बोधा सिंह। तो सूबेदार हजारा सिंह और बोधा सिंह इन दोनों को एक पास भी कॉल आया रहता है कि आप दोनों जन को भी कहाँ जाना है, लुधियाना में फर्स्ट वर्ल्ड वार यानी कि प्रथम विश्व युद्ध हो रहा है, तो वहाँ पर लड़ाई करने के लिए, जंग लड़ने के लिए जर्मनी के खिलाफ, ठीक है। तो इन दोनों के पास भी कॉल आया रहता है। तो सूबेदार हजारा सिंह जो है ना वो लहना के पास कॉल करते हैं, लहना सिंह के पास, कि देखो तुम इधर ही से ना आ रहे हो ना, रास्ते में मेरा गांव पड़ता है, तुम एक काम करो मेरे घर आ जाओ और हमको मतलब मुझको भी और मेरे बेटे बोधा सिंह को भी लेकर चलो, क्योंकि हम लोग एक ही जगह पर जा रहे हैं युद्ध करने के लिए, जंग लड़ने के लिए, तो एक ही साथ चलते हैं, ठीक है। तो लहना सिंह जो है वो बोले ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। तो लहना सिंह जो है युद्ध लड़ने के लिए लुधियाना जाने लगा। रास्ते में सूबेदार हजारा सिंह का गांव पड़ा, तो सूबेदार हजारा सिंह के घर गया और हजारा सिंह को और बोधा सिंह को अपने गाड़ी में बैठाया, अपने कार में बैठा लिया। लेकिन सूबेदार हजारा सिंह जो है ना वो बोला कि देखो लहना सिंह, तुम्हारी प, मेरी पत्नी जो है ना सूबेदारनी, सूबेदार हजारा सिंह की पत्नी सूबेदारनी ही ना कहलाएगी, ये सूबेदार है तो इनकी पत्नी सूबेदारनी कहलाएगी, है ना। तो सूबेदार हजारा सिंह बोले कि मेरे घर आए हो और पता नहीं मेरी पत्नी तुमको कैसे पहचानती है, वो बोल रही है कि तुमसे मिलना चाहती है, तो जाओ मेरी पत्नी से ज़रा तुम बातें कर लो, तुमसे बा, कुछ बात करेगी, ठीक है। तो लहना सिंह ये चौंक उठे थे कि आखिर मेरे को मतलब वो कैसे जानती है इनकी पत्नी, इनके घर वाले को तो मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ, मतलब फ़ोटो वगैरह देखा भी नहीं हूँ, और वो मुझको कैसे जानती है, ठीक है। तो फिर जो है ना लहना सिंह जाते हैं और सूबेदार की पत्नी जो है सूबेदारनी लहना सिंह से बातें करती है और फिर लहना सिंह बाहर आते हैं और सूबेदार हजारा सिंह से और सूबेदार हजारा सिंह और बोधा सिंह दोनों को अपने कार में, अपने गाड़ी में बैठा लेते हैं और लुधियाना चलते हैं जंग लड़ने के लिए फर्स्ट वर्ल्ड वार में, ठीक है। वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर एक वजीरा सिंह रहता है, पलटन का विदूषक, यानी कि पलटन का चमचा। पलटन पता है कौन है? पलटन जिस तरह यहाँ पर सूबेदार हजारा सिंह है उसी तरह पलटन सूबेदार है। देखिए लहना सिंह जमादार है और उससे बड़े पोस्ट पर है सूबेदार हजारा सिंह। और इससे भी मतलब इन दोनों का हेड जो है पलटन सिंह है, यानी कि सबसे बड़े पोस्ट पर ये पलटन पलटन थे, ठीक। पलटन सिंह का एक चेला रहता है वजीरा सिंह, वो भी युद्ध में गया रहता है। तो ये सभी लोग रहते हैं लुधियाना में जाकर युद्ध लड़ते हैं और चार दिनों से लड़ाई कर रहे थे, ठीक है। लहना सिंह थे खाई में मतलब बैठकर, ठीक है, और लड़ाई करना, चारों तरफ गोलीबारी वगैरह हो रही थी, ठीक। लहना सिंह भी थे, सूबेदार हजारा भी सिंह थे और बोधा सिंह भी गया था। तो बोधा सिंह जो है ना, इसका तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब था, ठीक है, सर्दी बुखार वगैरह इसको हो गया था और इस इसलिए ये लड़ाई नहीं लड़ रहा था। मतलब बोधा सिंह को लहना सिंह जो है ना बहुत ज़्यादा क्या कर रहे थे, देखभाल कर रहे थे। और इधर वजीरा सिंह था पलटन का विदूषक, ये जो है ना पानी वगैरह साफ़ सफाई का काम कर रहा था। और जब नॉर्मल सिचुएशन था, थोड़ा कम गोलीबारी हो रहा था, तब जो है ना ये एक दूसरे से मजाक करना शुरू कर देते थे, मतलब हंसी मजाक करते थे ये लहना सिंह, सूबेदार हजारा सिंह और वजीरा सिंह। सूबेदार हजारा सिंह जो है ना वो बोले कि देखो चार दिनों से हम लोग एक बार भी पलक नहीं झपकाए हैं, चार दिनों से लगातार लड़ते ही जा रहे हैं, लड़ते ही जा रहे हैं, युद्ध होते ही जा रहा है, ठीक है। तो लहना सिंह बोले कि सही बोल रहे हैं सूबेदार साहब, चार दिनों से एक बार भी पलक नहीं झपकाए हैं, हम लोगों का जो है ना हड्डी वो अकड़ चुका है और उसके बाद से दस गुना ज़्यादा यहाँ पर ठंडी पड़ रही है, क्या बताया जाए, इस खाई में रहते रहते पैर भी क्या हो गया, सूज गया है। खाई में रहकर जो है ना, गड्ढा में रहकर वो गोली मारना पड़ता था, मतलब जो भी फायरिंग होती थी और लड़ाई करना होता था वो खाई में रहकर करना पड़ता था। तो वही बोल रहे हैं लहना सिंह, खड़े रहते रहते एक ही जगह पर चार दिन से मेरा पैर सूज गया है, बॉडी जो है ना, हड्डी जो है ना वो अकड़ गई है, ठीक है। तो सूबेदार बोले अच्छा कोई दिक्कत नहीं है, चार दिन से नहीं हम लोग कुछ मतलब पलक नहीं झपकाए हैं, चार दिन से लगातार लड़ते ही आ रहे हैं और दो दिन की बात है, परसों जो है ना ये युद्ध खत्म हो जाएगा और फिर हम लोग क्या करेंगे, अपने घर जाएंगे और सात दिन का छुट्टी मिलेगा। और जो फिरंगी मेम है, देखिए फिरंगी अंग्रेज़ों को कहते हैं, तो फिरंगी मेम थी यानी कि वो लड़की थी। तो बोल रहे हैं यहाँ पर सूबेदार हजारा सिंह, वो जो फिरंगी मेम है वो तो हम लोगों को फ्री में फल और दूध देती हैं, एकदम फ्री में, जितना खा लो, ठीक, और पैसा भी दिया जाता है तो वो नहीं लेती हैं। सो बोलती हैं कि आप लोग तो राजा हैं, हमारे देश को बचाने के लिए आए हैं, तो आप लोग आप लोगों से क्या पैसा लेना। ठीक, वो फिरंगी मैम नहीं लेती थी पैसा, क्योंकि ये लोग फ़ौजी थे, ठीक, फ़ौजी समझकर फिरंगी मैम पैसा नहीं लेती थी और राजा समझती थी। तो लहना सिंह बोल रहे हैं कि सही बोल रहे हैं, वो फिरंगी मैम जब हम थे वहाँ पर तो मुझको सिगरेट दे रही थी पीने के लिए। और आप लोग मतलब यहाँ पर जो है ना बताया गया है कि सिख जो है, सिख धर्म के जितने भी लोग, वो सिगरेट नहीं पीते हैं। तो यहाँ पर लहना सिंह जो है वो बोल रहे थे कि फिरंगी मैम तो हमको सिगरेट दे रही थी, लेकिन उसको क्या मालूम कि सिख सिगरेट नहीं पीते हैं, तो मैं मना कर दिया कि मैं सिगरेट नहीं पीऊँगा। तो फिर फिरंगी मैम को ऐसा लगा कि मैं गुस्सा हो गया, और उसको लगा कि मैं देश को नहीं बचाऊंगा, ठीक है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं था, सिख लोग सिगरेट नहीं पीते हैं। तो यही बात हो रही थी, ये एक दूसरे से हंसी मजाक कर रहे थे, लेकिन याद रखिएगा सिख कभी सिगरेट नहीं पीते हैं, ये आप लोगों को पॉइंट याद रखना है, ठीक है। तो ये एक दूसरे से जब नॉर्मल सिचुएशन होता था हंसी हंसी मजाक करते थे, ठीक, और जब गंभीर सिचुएशन होता था तो युद्ध पर ध्यान देते थे, एकदम लड़ाई धड़ाधड़ गोलियां चल ही रही थी, ठीक है। और उसके बाद से यहाँ पर बोधा सिंह की जो है ना बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब थी, क्या बताया जाए। बोधा सिंह बहुत ज़्यादा मतलब इनको सर्दी बुखार हो गया था, बहुत तेज़ ठंड भी लग रही थी, और लहना सिंह जो है ना बोधा सिंह की बहुत ज़्यादा देखभाल करते थे, रात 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 को भी उठकर इनको मतलब बोधा सिंह की देखभाल करते थे, ठीक, कंबल वगैरह उठा ओढ़ाते थे, ठीक है, और हमेशा हाल चाल पूछ पूछ रहे थे बोधा सिंह से लहना सिंह कि क्या हाल है, पहले से तबीयत ठीक है कि नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा देखभाल कर रहे थे, ठीक, बोधा सिंह। और अचानक क्या हुआ, रात को मतलब दस ग्यारह बजे बोधा सिंह को और तेज़ ठंड लगने लगी, तो लहना सिंह क्या किए, अपना जो है ना जर्सी, जर्सी कहते हैं मतलब ठंड से बचाव के लिए पहना जाता है, एक तरह से कपड़ा ही है वो, जिस तरह हम लोग स्वेटर जैकेट वगैरह पहनते हैं वही है जर्सी। तो बोधा सिंह को जो है ना लहना सिंह अपना जर्सी उतार कर दे दिए, बोले कि ये लो तुमको बहुत ज़्यादा तेज़ ठंड लग रही है, तुम ये जर्सी पहन लो। तो बोधा सिंह बोला कि अच्छा लहना सिंह आप क्या पहनेंगे, आप हमको अपना जर्सी दे दे रहे हैं तो आप क्या पहनेंगे, आपको ठंड लग जाएगी, आप लुढ़क गए तो, आप इस दुनिया से चले गए तो, मतलब कौन चाहता है कि इस ठंडी में मरे, ठीक है, तो मैं आप आपका ये जर्सी नहीं लूँगा, आप पहनिए, आपको ज़्यादा ज़रूरत है। तो लहना सिंह जो है वो बोला कि चुप रहो और ये लो पहनो, मेरे पास दूसरा है मैं पहन लूँगा। यहाँ पर जो है ना लहना सिंह झूठ बोला, उसके पास कोई दूसरा जर्सी नहीं था, कोई कपड़ा नहीं था ठंड सब ठंड से बचाव के लिए, लेकिन फिर भी बोधा सिंह को पहनाने के लिए जो है ना लहना सिंह झूठ बोला और बोला कि मेरे पास एक और जर्सी है मैं पहन लूँगा, ये लो बोधा सिंह तुम पहन लो। तो लहना सिंह जो है ना बोधा सिंह को अपना जर्सी दे दिया। बोधा सिंह बोला कि सच में आपके पास है ना, तो लहना सिंह बोला कि हाँ है, और बोधा सिंह लहना सिंह का दिया हुआ जर्सी पहन लिया, उसकी थोड़े मतलब थोड़ी ठंड कम कम लगने लगी, ठीक है। उसके बाद से लहना सिंह पूछे कि बताओ अब कैसा महसूस हो रहा है, तो लहना बोधा सिंह जो है वो बोला कि पहले से तो ठीक महसूस हो रहा है, ठीक है। और उसके बाद से लहना सिंह जो है ना, अब देखिए आगे क्या हुआ, मतलब इस तरह से बातें करते और लहना सिंह बोधा सिंह का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे और उसके साथ साथ सूबेदार हजारा सिंह का भी ख्याल रखते थे। और ठीक आधे घंटे के बाद बहुत तेज़ आवाज़ आई, सूबेदार हजारा सिंह। पता है कौन चिल्लाया? पलटन सिंह आया था, वही चिल्ला रहा था, जो कि इन दोनों मतलब लहना सिंह और सूबेदार हजारा सिंह इन दोनों के पोस्ट से बड़े पोस्ट पर था, मतलब आप समझ सकते हैं दोनों का हेड था, और जितने भी फौजी थे सैनिक थे उन सब का हेड यही था पलटन सिंह। तो पलटन सिंह आया और चिल्लाया जोर से, सूबेदार हजारा सिंह। तो सूबेदार हजारा सिंह जो है ये दौड़ कर गए और जाकर सलामी, फौजी जैसे सलामी ठोक कर और बोले हुक्म कीजिए हुजूर, ठीक है। तो पलटन सिंह जो है ना वो बोले कि देखो पूरब की ओर एक मील दूर जो है ना खाई है जहाँ पर पचास जर्मन है, वहाँ पर तुम अपनी फ़ौज को लेकर जाओ, यानी कि यहाँ के सैनिकों को, बाकी मतलब दस सैनिक को यहाँ पर छोड़ दो इस जगह पर, और बाकी सभी सैनिक को जो है ना वहाँ पर लेकर जाओ और सभी पचास के पचास जर्मन को मार कर आओ। ठीक, जर्मन के खिलाफ ये लोग मतलब युद्ध लड़ रहे थे ना, लड़ाई लड़ रहे थे। तो वही बोला पलटन सिंह कि मतलब ए, एक मील दूर पूरब की ओर जो है ना खाई है जहाँ पर पचास जर्मन रहते हैं, तो दस सैनिकों को यहीं पर छोड़ दो और बाकी सभी सैनिकों को तुम हजारा सिंह लेकर चले जाओ उस खाई में और जाकर पचास के पचास सैनिकों से लड़ाई करो और युद्ध कर कर उनके उनको हरा कराओ। ठीक है, तो सूबेदार हजारा सिंह जो है ना वो पलटन सिंह की बात मानते हुए दस ठो सैनिक को उसी जगह पर छोड़ दिए और बाकी सभी सैनिकों को लेकर चले गए वो खाई की ओर पचास के पचास जर्मन से लड़ाई करने के लिए। और जो दस ठो मतलब दस सैनिक यहाँ पर छोड़े थे उसमें लहना सिंह भी था, बोधा सिंह भी था। मतलब लहना सिंह तो बोधा सिंह को जाने नहीं दिए उन जर्मन को, मतलब जर्मन से लड़ाई करने के लिए, क्योंकि बोधा सिंह की तबीयत ख़राब थी और लहना सिंह बोल रहे थे नहीं बोधा सिंह नहीं जाएगा, इसकी तबीयत ख़राब है, मैं देख रेख करूँगा। ठीक है, तो लहना सिंह भी नहीं गया, बोधा सिंह भी नहीं गया और वजीरा सिंह भी नहीं गया था लड़ाई करने के लिए। सिर्फ सूबेदार हजारा सिंह जो है ना बाकी सभी सैनिकों को लेकर गया था और दस दस ठो सैनिक जो है ना वो उसी जगह पर थे। ठीक है, और उसके बाद से लहना सिंह का जहाँ लहना सिंह जहाँ पर रहता था ना वहाँ पर मतलब वो आग जला कर रखता था, वहाँ पर दस गुना ज़्यादा ठंडी पड़ती थी, तो लहना सिंह जहाँ पर रहता था वहाँ पर आग जलाए रखता था ताकि चारों तरफ गर्मी रहे, ठंडी ना लगे। ठीक है, तो वहीं पर जो है ना पलटन सिंह गया जहाँ पर लहना सिंह का अड्डा था, मतलब जहाँ पर वो आग जलाया था लहना सिंह, वहीं पर गया पलटन सिंह और क्या किया, एक सिगरेट निकाला और सिगरेट मतलब आग से जलाकर और फूह फूह कर कर सिगरेट पीने लगा। ठीक, अब ये देखे जब लहना सिंह तो उनके अचानक माइंड में ये बात खटकी ये पलटन सिंह तो सिख है और सिख तो सिगरेट पीते ही नहीं है। अब इसके माइंड में, लहना सिंह के माइंड में ये बात खटकी और बोले कि ये पलटन सिंह को हो क्या गया है, सिख तो सिगरेट नहीं पीते हैं, लग रहा है ये पलटन सिंह नहीं है, पलटन सिंह के वर्दी में कोई और आ गया है, लग रहा है पलटन सिंह को जो है ना ये लोग अगवा कर लिए, नहीं तो मार दिए हैं, और उस पलटन सिंह की वर्दी में ये जर्मन कोई आया है। तो ये पता लगाने के लिए लहना सिंह उस पलटन सिंह के पास गया। ठीक है, और बोल रहा था लहना सिंह जब जैसे ही गया ना तो पलटन सिंह जो है ना जो सिगरेट पी रहा था, एक सिगरेट निकाल कर लहना सिंह को भी दे रहा था, लो पियो। <laughs> इनका और भी ज़्यादा माथा ठनक गया। बोल रहा था मतलब लहना सिंह पलटन सिंह के साथ साल भर रहा था और पलटन सिंह के बारे में जानता था, पलटन सिंह भी लहना सिंह के बारे में जानते थे कि लहना सिंह कभी सिगरेट नहीं पीता है, और पलटन सिंह है सिगरेट निकाल कर लहना सिंह को दे रहा था, लो पियो।
तो लहना सिंह को लगा कि पक्का जो है ना ये पलटन सिंह नहीं है। अब थोड़ा बात किए, मतलब बात से भापने की कोशिश किए, पता लगाने की कोशिश किए कि आखिर ये पलटन है कि पलटन सिंह का जो है ना ये नकली है, मतलब पलटन सिंह का वेश बदल कर आया है, ठीक है। तो जब जो है ना बात किए, मतलब बातों में नहीं होता है उलझाना और बातों से पता करना कि असली पलटन है कि नहीं, उसी तरह बात कर रहे थे लहना सिंह पलटन सिंह से कि अच्छा पलटन सिंह, आपको याद है जब हम लोग जंगल में जा रहे थे तो अब्दुल्ला जो है वो मंदिर में जाकर जल चढ़ा रहा था। सुनिएगा ध्यान से, अब्दुल्ला मुस्लिम है और मंदिर में जाकर जल चढ़ा रहा था, मतलब मुस्लिम कभी मंदिर में जाकर जल चढ़ाएगा? नहीं चढ़ाएगा। तो ये फंसाने की कोशिश कर रहे थे पलटन सिंह को। लहना सिंह बोल रहे थे कि आपको याद है जब हम लोग जंगल में जा रहे थे तो रास्ते में जो अब्दुल्ला था वो मंदिर में जाकर जल चढ़ा रहा था, और वो आपको नील गाय याद है कि नहीं? तो पलटन सिंह बोला अच्छा उसका चार फीट सिंह था। अब बताइए नील गाय का चार फीट सिंह होता है? ये बात जो है ना लहना सिंह मतलब सुने पलटन के मुंह से और बातों बातों में परख लिए कि ये जो पलटन सिंह है ना ये असली पलटन सिंह नहीं है, ये पलटन सिंह को या तो रख लिया है या तो उनको मार दिया है और पलटन सिंह का जो वर्दी है वो पहन कर आया है, ये जर्मन है। लहना सिंह पलटन सिंह के चेहरे को भी ध्यान से देखे तो पलटन सिंह का चेहरा मतलब नहीं मिल रहा था, ठीक है। पलटन सिंह का वो चेहरा था ही नहीं, बाल वगैरह सब उड़ गया था, ऐसा लग रहा था कि कैदी का बाल हो, ठीक है। तब पलटन लहना सिंह को समझ में आया कि अरे ये तो पलटन सिंह नहीं है, ये तो जर्मन है जो कि घुस आया है और हम लोगों को डायरेक्ट ख़त्म कर देगा, ठीक है। तो उसके बाद से पलटन सिंह दे रहे थे सिगरेट लहना सिंह को पीने के लिए कि ये लो पियो सिगरेट पियो। तो लहना सिंह बोले अच्छा रुकिए मैं बाहर से थोड़ा अपना सामान रह गया है वो लेकर आता हूँ तो मैं आपके साथ सिगरेट पीता हूँ, ठीक है। और धीरे से लहना सिंह बाहर निकला और अब वो सोच रहा था टहल टहल के कि आखिर क्या किया जाए, ये तो जर्मन है पलटन सिंह के भेष में, क्या किया जाए। टहल रहा था तभी जो है ना वजीरा सिंह इनसे टकरा गया लहना सिंह से। वो नींद में चल रहा था, वजीरा सिंह पानी पीने के लिए उठा था, नींद में था, तो टकरा गया लहना सिंह से। तो लहना सिंह बोले कौन, वजीरा सिंह? तो वजीरा सिंह बोले जी मैं ही हूँ। तो लहना सिंह बोले अरे होश में आओ, होश में, अभी सोने का समय नहीं है, क़यामत आ गई है, क़यामत, वो भी नहीं तो पलटन सिंह की वर्दी में आई है, ठीक है। तो वजीरा सिंह बोला आखिर हुआ क्या है? तो लहना सिंह जो है वो बोला कि अरे वो जो पलटन सिंह है ना वो असली पलटन सिंह नहीं है, वो तो कोई जर्मन है, ये तो असली पलटन सिंह के साथ या तो कुछ कर दिया है लो, नहीं तो उनको मार दिया है, नहीं तो अगवा कर दिया है लो। ये पलटन सिंह की वर्दी में, पलटन सिंह के वेश में कोई जर्मन है, ससुरा साफ उर्दू बोलता है और मुझको दे रहा था सिगरेट पीने के लिए। बताओ ये असली पलटन हो सकता है? और मैं चेहरे को भी ध्यान से देखा, वो पलटन नहीं है, ये जो पलटन सिंह बन कर आया है जर्मन, नकली पलटन है। और ये क्या कर दिया है, हजारा सिंह भी ध्यान से नहीं देखे पलटन सिंह को और सलामी ठोक कर और ये नकली पलटन बोल दिया कि जाओ एक मील दूरी पर क्या है खाई है, पचास जर्मन को मार कर आओ, और बिना कुछ सोचे समझे सारे सैनिकों को लेकर चले गए। देखिए उधर घेर कर उधर आ, मतलब जो है ना जर्मन लोग हजारा सिंह को भी मार देगा और उनकी फ़ौज को भी मार देगा, इधर हम लोग भी मरा जाएंगे।
सारा कहानी ख़त्म हो जाएगा। तो इसीलिए तुम क्या करो वजीरा सिंह, तुम जाओ दौड़ कर जल्दी सूबेदार हजारा सिंह के पास और उनको वापस बुला कर लेकर आओ, जाने मत देना वहाँ पर, नहीं तो हम लोग फंस जाएंगे, ठीक है। तो वजीरा सिंह बोले लेकिन हुक्म ये है कि, तो वजीरा लहना सिंह बोले कि अरे हुक्म की ऐसी की तैसी, अभी मैं तुम लोगों का क्या हूँ, हेड हूँ, अभी तुम मेरा बात मानो, ठीक है। जाओ तुम, वजीरा सिंह को बोले लहना सिंह जाओ और तुम सूबेदार हजारा सिंह के पास जाओ और उनको वापस बुला कर लेकर आओ, यहाँ पर जो है ना बहुत बड़ा हमला होने वाला है इस जगह पे, जल्दी बुला कर लाओ। ये तो नकली पलटन है, भेज दिया हजारा सिंह और बाकी सभी सैनिकों को ताकि यहाँ पर हमला कर दें, जल्दी बुला कर लाओ, दौड़ो दौड़ो, ठीक है। तो वजीरा सिंह दौड़ गया पलटन हजारा सिंह को बुलाने के लिए वापस। उसके बाद से लहना सिंह बोले कि अब मैं ज़रा नकली पलटन को देख लूँ, ठीक है। गए लहना सिंह, पलटन सिंह आखिर क्या कर रहे हैं देखने के लिए। तो लहना सिंह देखे कि ये जो नकली पलटन जो है ना वो तीन ठो बड़ा बड़ा बम का गोला जो है ना तीन जगह दीवार के तीन जगह पर फिक्स किया है और एक मतलब एक डोरी से तीनों को ज्वाइन कर दिया है, बांध दिया है। और अब माचिस की तिल्ली जलाकर बम जलाने ही वाला था, मतलब बम ब्लास्ट करने वाला ही था, तब तक जो है ना लहना सिंह दौड़ कर गए, जैसे कि एक्टर हीरो जो होता है वो दौड़ कर जाता है, उसी तरह ये गए और बंदूक उठाकर गोली नहीं मारे, बंदूक उठाए और उसका जो लकड़ी वाला पार्ट है नीचे वाला, ठीक, उससे मतलब पलटन, नकली जो पलटन है उसके हाथ पर बहुत ज़ोर से मारे, तो माचिस और उसके बाद से उसकी तिल्ली नीचे गिर गया और बम ब्लास्ट होने से बच गया। और उसके बाद से लहना सिंह जो है ना एक और मतलब उसी बंदूक की जो आप बोल सकते हैं लकड़ी वाला भाग है उससे पलटन सिंह के सर पर भी दे मारा और उसके वजह से नकली जो पलटन है वो बेहोश हो गया, ठीक। और उसके बाद से लहना सिंह फटाफट क्या किए, तीनों जो बड़ा बड़ा बम का गोला था उसको उठाए और तीनों को लपेट कर बहुत दूर ले जाकर फेंके। सोचिए अगर तीनों बम फटता तो क्या हाल होता है इन सभी लोगों का, ठीक है। और उसके बाद से लहना सिंह जब वापस आए तीनों बम फेंक कर, तो पलटन सिंह को होश आया। तो लहना सिंह बोले क्या हाल है पलटन साहब, ठीक ठाक है मिजाज? आज हमें पहली बार मालूम चला कि सिख क्या करते हैं, सिगरेट भी पीते हैं। और आपसे बात कर कर हमें मालूम चला कि अब्दुल्ला जो कि मुसलमान है वो मंदिर में जाकर जल भी चढ़ाता है और नीलगाय की चार फीट मतलब सींग होती है, ये तो हमें पहली बार मालूम चला। और उसके बाद से पलटन, हमारे जो असली पलटन साहब है वो तो शुद्ध उर्दू भी नहीं बोल पाते हैं और तुम तो शुद्ध उर्दू भी बोल रहे हो, मतलब हमारे पलटन साहब इतना जल्दी उर्दू कैसे सीख गए, ठीक है। और उसके बाद से लहना सिंह अब अपनी तारीफ़ करने लगा कि मतलब मुझको बेवकूफ़ बना रहे थे, अरे मैं इतने सालों तक पलटन सिंह के साथ रहा हूँ, मुझको चकमा देना इतना बड़ा मतलब इतना आसान काम नहीं है, ठीक। इस तरह मतलब अपनी तारीफ़ करने लगा और मतलब पुराना कहानी बताने लगा। वही तीन महीना पहले जो है क्या आया था, एक मौलवी आया था, इस तरह उस तरह मतलब बातें, ये जो लहना सिंह है अपनी तारीफ़ करने लगा, ठीक है। तो पलटन सिंह क्या किया, धीरे से अपना जो नकली पलटन था वो धीरे से अपने जेब में हाथ लगाया और जेब में से बंदूक निकाला और ठाए से लहना सिंह के पैर पर दे मारा। ठीक है, लहना सिंह के पैर पर जैसे ही गोली लगी तो लहना सिंह भी निकाले बंदूक और पलटन सिंह के सर पर एकदम निशाना लगाकर ठाए ठाए मार कर और दो ही गोली में नकली पलटन का काम तमाम कर दिए। नकली पन, नकली जो पलटन है वो चल गया, टै बोल गया। ठीक है, अब गोली की आवाज़ सुनकर जितने भी दस ठो सैनिक उस जगह पर थे वो दौड़ कर आए, जिसमें बोधा सिंह भी था, वो भी आया। क्या हुआ क्या हुआ, आखिर गोली कैसे चली? ठीक है, तो लहना सिंह जो है बोधा सिंह से बोले अरे कुछ नहीं कुछ नहीं, एक कुत्ता आ गया था, पागल कुत्ता, उसको मैं मार दिया, जाओ जाओ सो जाओ बोधा सिंह। बोधा सिंह जाकर सो गया। और बाकी जितने भी सैनिक हैं, लहना सिंह क्या किया, बाकी सभी सैनिकों को मतलब ट्रेंड किया कि तुम लोगों को क्या करना है, कभी भी यहाँ पर हमला हो सकता है, इसीलिए तुम तैयार रहो लड़ाई करने के लिए। और तभी अचानक जो है ना सत्तर जर्मन उसी खाई में जहाँ पर लहना सिंह रह रहे थे और बाकी दस सैनिक थे, उसी खाई पर धावा बोल दिए और लड़ाई एकदम शुरुआत हो गई। लड़ाई की क्या हो गई, शुरुआत हो गई, लड़ाई प्रारंभ हो गया। और लहना सिंह जो है ना अपने दस सैनिकों के साथ लड़ रहे थे। ठीक है, वजीरा सिंह बोल रहा था कि हम लोग क्या जीत पाएंगे। लहना सिंह से वजीरा सिंह जो है ना बोल रहा था कि हम लोग दस ही हैं और ये सत्तर हैं, हम लोग जीत पाएंगे। तो लहना सिंह बोले कि अरे एक एक अकालिया सिख सवा लाख के बराबर होता है, यानी कि एक अकेला सिख जो है ना वो सवा लाख सिख के बराबर होता है, तुम टेंशन मतलब हम लोग जीतेंगे। और पूरा बहादुरी के साथ लड़ रहे थे लहना सिंह। ठीक, और इनके पैर में मतलब गोली भी लग गई थी, वो नकली जो पलटन है वो मार दिया था गोली, तो क्या किया उसको पट्टी से मतलब कपड़ा से बांध दिए थे और लड़ाई कर रहे थे। बाकी दस सैनिक भी लड़ रहे थे। उसके बाद से वजीरा सिंह पीछे से बुला कर ला दिया हजारा सिंह को, मतलब जो जा रहे थे हजारा सिंह जितने भी सैनिक थे उनको लेकर वो फिर से वापस आ गए, क्योंकि वजीरा सिंह गया था ना बुलाने के लिए, तो हजारा सिंह अपने सैनिकों को पीछे से ला दिए। देखिए बीच में सत्तर ठो सैनिक थे, आगे से लहना सिंह लड़ रहे थे और दस ठो सैनिक, उसके बाद से पीछे से हजारा सिंह भी आ गए। बीच में क्या सत्तर सैनिक जो है ना वो घेरा गए, उनका तो काम तमाम होने ही वाला था। उसके बाद से अकला सिख की फ़ौज आ गई, मतलब ये जो सिख हैं सभी सिख जो है ना इन जर्मनों से बहुत ही बहादुरी से लड़े। ठीक है, और उसके बाद से लास्ट में जो है ना जितने भी मतलब सत्तर में से शायद सिक्सटी थ्री तिरसठ को मतलब ये लोग मार दिए, जितने भी सिख थे लहना सिंह हज़ार सिंह, इनकी फ़ौज जो है ना सिख की फ़ौज मार दी। और उसके बाद से सात आठ जो है ना वो घायल हो गए। ठीक, और उसके बाद से लास्ट में इस लड़ाई में जो है ना सिखों की क्या हो गई, जीत हो गई, विजय पा लिए ये लोग। ठीक है भाई, बहादुरी से लड़े थे, एक एक अकालिया सवा लाख के बराबर होता है। ठीक है, और बहुत ज़्यादा। और उसके बाद से लास्ट में लेकिन जो है ना लहना सिंह का जो है ना यहाँ पर गोली लग जाता है। ठीक है, मतलब कंधे पर गोली लग जाता है बहुत तेज़। ठीक है, और उसके बाद से लेकिन ये दिखाते नहीं है किसी को भी कि इनको गोली लगा है, मिट्टी उठाते हैं और वहीं पर जहाँ पर गोली लगा रहता है वहाँ पर लगा लेते हैं। ठीक है, और किसी को नहीं बताते हैं कि उनकी उनको लहना सिंह को जो है ना गोली लगा है। ठीक, और उसके बाद से जब सिख लोग ये युद्ध को यानी कि इस लड़ाई में जीत जाते हैं, सत्तर के सत्तर सैनिकों जर्मन सैनिकों को मार देते हैं। ठीक है, तो लास्ट में जो है ना सभी लोग जो है ना लहना सिंह को बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करते हैं, बहुत ज़्यादा धन्यवाद कहते हैं। हजारा सिंह तो और भी ज़्यादा बोला। हजारा सिंह सूबेदार जो हजारा सिंह था वो कहा लहना सिंह से कि अगर तुम लहना सिंह नहीं रहते ना तो सच में अब हम लोग जिंदा नहीं रहते, सभी लोग का काम तमाम हो गया रहता। ठीक है, मैं भी तो नहीं पहचान पाया न, नकली पलटन को। वाकई में लहना सिंह तुम क्या किए हो, बहुत बड़ा काम किए हो, जितने भी लोग हैं सभी लोगों की जान तुम बचाए हो। ठीक है, लहना सिंह को बहुत सभी लोग जो है ना बहुत ज़्यादा धन्यवाद बोले, thank you बोले। ठीक है, और उसके बाद से लहना सिंह चुपचाप सुन रहा था। और ये जो मतलब लड़ाई हो रही थी, गोली की आवाज़ जो सुनाई दे रही थी वो आवाज़ तीन मील दूर तक सुनाई दी। ठीक, और तीन मील दूरी तक सुनाई दी ना तो वहाँ से कोई इंसान फ़ोन कर दिया था डॉक्टर और एम्बुलेंस को। ठीक है, तो फटाफट डॉक्टर भी आया, मतलब एम्बुलेंस भी आया, कुछ डॉक्टर भी आए, जहाँ पर मतलब जितने भी सिख सैनिक थे उन वो घायल भी हो गए थे और पंद्रह सिख सैनिकों की मौत भी हो गई थी। लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, मतलब ये लोग विजय तो हो गए, जीत तो गए। ठीक है, और पंद्रह सिख जो है शहीद हो गए थे और बाकी सभी सिख जो है वो घायल हो गए थे। तो वही एम्बुलेंस में रखकर जो जिनकी मौत हो गई थी उनका एक एम्बुलेंस अलग था और जो घायल हो गए थे उनका एक एम्बुलेंस अलग था। लहना सिंह सबसे पहले बोधा सिंह को उस एम्बुलेंस पर बैठा दिया। बोधा सिंह की तबीयत ख़राब थी, वो बहुत ज़्यादा देखभाल कर रहा था। तो लहना सिंह क्या किया, बोधा सिंह को बैठा दिया और लहना सिंह ही हजारा सिंह को बोला कि आप भी एम्बुलेंस पर बैठ जाइए, अब चले जाइए घर, अब तो लड़ाई ख़त्म, युद्ध ख़त्म, हम लोग जीत गए, अब आप लोग चले जाइए घर। ठीक है, तो हजारा सिंह बोले लहना सिंह से कि तुम तुम्हें भी तो चोट आई है, तुम भी तो जख्मी हुए हैं, तुम भी इसी एम्बुलेंस पर बैठकर हमारे साथ ही चल चलो। ठीक है, तो लहना सिंह बोले नहीं, मतलब मुझको कहाँ ज़्यादा चोट आई है। देखिए यहाँ पर झूठ बोलता है लहना सिंह, इसको पैर में गोली लगी रहती है, कंधे में गोली लगी रहती है, लेकिन ये बताता नहीं है और बोलता है कि नहीं आप ही जाइए। सूबेदार हजारा सिंह बार बार रिक्वेस्ट करता है कि आप भी, मतलब लहना सिंह से कि तुम भी चलो मेरे साथ, लेकिन लहना सिंह बोलते हैं आपको सूबेदारनी की कसम, आप जाइए, अपने बेटे को लेकर जाइए, एकदम सलामती से अपने घर पहुंच जाइए। और जब आप घर पर पहुंच जाइएगा अपने, तो अपनी पत्नी सूबेदारनी से कहिएगा कि उसने जो कहा था मैंने वो काम पूरा किया। सोचिए, अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, चैप्टर का क्या नाम है, usne kaha tha. तो यहाँ पर किसने कहा था, सूबेदारनी ने कहा था। किससे, तो लहना सिंह से कहा था। अब क्या कहा था, अब मैं आप लोगों को बताऊं। जब लहना सिंह लड़ाई करने के लिए लुधियाना आ रहे थे तो रास्ते में हजारा सिंह और बोधा सिंह के को लेने के लिए हजारा सिंह के घर गए थे ना। तो हजारा सिंह के जब घर गए थे तो हजारा सिंह गाड़ी में बैठने से पहले बोले थे कि लहना सिंह मेरी पत्नी पता नहीं तुमको कैसे जानती है, जाओ तुमसे बात करना चाहती है, अंदर बुला रही है। तो उस वक्त लहना सिंह जो है ना घर के अंदर गए थे सूबेदारनी से बात करने के लिए, और ये कंफ्यूजन में थे कि नहीं कि पता नहीं सूबेदारनी हमको कैसे जानती है। तो उसी वक्त जो है ना जब लहना सिंह गए अंदर सूबेदारनी से बात करने के लिए, तो सूबेदारनी बोली कि आप मुझको पहचानते हैं? तो लहना सिंह बोले कि नहीं मैं आपको तो जानता नहीं हूँ, आप कौन हैं? ठीक है, तो उसी वक्त बोली रहती है सूबेदारनी कि याद है बचपन में तुम मुझसे पूछा करते थे कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, यानी कि तेरी सगाई हो गई क्या, और मैं बार बार धत कहकर शर्मा कर भाग जाती थी।
और फिर एक दिन जब तुम मुझसे पूछे कि तेरी कुड़माई हो गई क्या, तो मैंने बोल दिया हाँ हो गई, एक दिन पहले ही हुई थी, देख नहीं रहे हो रेशम का सालू ओढ़ी हुई हूँ, ठीक है, वही हूँ मैं, ठीक है। तो लहना सिंह को तब याद आया कि अरे ये तो वही है, ठीक है। तब सूबेदारनी जो है वो अपना आंचल पसारी और बोली कि देखो लहना सिंह, मैं तुमसे भीख मांगती हूँ कि मेरे पति हजारा सिंह जो है और मेरा बेटा बोधा सिंह, इन दोनों को तुम सही सलामत फिर से वापस मेरे घर ला देना। लड़ाई में, युद्ध में इनको कुछ नहीं होना चाहिए। मैं तुम्हारे सामने मतलब तुम्हारे आगे हाथ जोड़कर, हाथ हाथ पसार कर भीख मांगती हूँ कि तुम मेरे पति हजारा सिंह और मेरे बेटे बोधा सिंह को कुछ नहीं होने दोगे, सही सलामत जो है ना मेरे पति और मेरे बेटे को घर वापस भेज दोगे। मैं तुमसे आंचल पसार कर भीख मांगती हूँ। और रोते हुए सूबेदारनी चली गई थी, ठीक। तो सूबेदारनी ये बात बोली थी लहना सिंह से, और इसीलिए लहना सिंह जो है ना बार बार सूबेदारनी का बेटा बोधा सिंह का देखभाल करते थे और सूबेदार हजारा सिंह का भी देखभाल करते थे, ठीक। और सही सलामत जो है ना सूबेदार हजारा सिंह और बोधा सिंह को वापस घर भेज दिए थे। याद आया? अब समझ में आया पूरी कहानी? तो usne kaha tha कहानी में किसने कहा था? तो सूबेदारनी ने कहा था। किससे कहा था? तो लहना सिंह से कहा था। और क्या कहा था? तो सूबेदारनी ने कहा था कि मेरे पति हजारा सिंह और मेरे बेटे बोधा सिंह को सही सलामत वापस घर लौटा देना, कुछ नहीं होना चाहिए लड़ाई में। और जो सूबेदारनी ने लहना सिंह से जो बात कही, क्या वो लहना सिंह काम किया? तो नो डाउट हंड्रेड परसेंट जो है ना लहना सिंह अपने बात पर खरा उतरा, अपने प्रॉमिस पर खरा उतरा, वादा निभाया और लहना सिंह जो है ना हजारा सिंह और बोधा सिंह को सही सलामत जो है ना सूबेदारनी के घर वापस भेज दिया। तो इसको कहते हैं क्या? फौजी, जो कि लहना सिंह के अंदर थी। लहना सिंह मरते दम तक अपने जो वादा किया था सूबेदारनी से, अपने वादे को निभाया। तो इस तरह इंसान को होना चाहिए, एक बार जुबान दे दे, एक बार वचन दे दे, या फिर एक बार जो है ना प्रॉमिस कर ले, ठीक है, वादा कर ले, तो उसको मतलब मरते दम तक इंसान को निभाना चाहिए, कभी उस कभी भी उस प्रॉमिस को अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है। और ये थी बात लहना सिंह के अंदर। क्या लहना सिंह सूबेदारनी की कही हुई बात को पूरा किया? तो बिल्कुल बेशक नो डाउट लहना सिंह जो है अपने वचन पर खरा उतरा और अपने वचन अपने वादे को निभाया, ठीक। अब देखिए इनके साथ क्या हुआ लहना सिंह के। हजारा सिंह और बोधा सिंह तो चले गए सूबेदारनी के घर। अब लहना सिंह जो है ना, इनका हालत ख़राब था, पैर में और कंधे पे गोली लगी हुई थी, ठीक है। अब इनका आखिरी वक्त चल रहा था। वजीरा सिंह से बोले, वजीरा सिंह पानी पिला दे, ठीक है। और उसके बाद से देखिए जब मौत करीब रहती है ना, मतलब जब मौत होने वाली रहती है, तो उस वक्त स्मृति यानी कि मेमोरी जो है ना तेज़ हो जाता है। उसी तरह जो है ना लहना सिंह का आखिरी वक्त चल रहा था, अब ये मरने वाले थे, तो इनका पूरा मेमोरी जो है ना स्मृति वो तेज हो गया था। बचपन की सारी बातें याद आ रही थी इनको, बचपन से लेकर अभी तक का सारा बात। और सारा बात ये सोच रहे थे कि बचपन में एक लड़की थी आठ साल की, ठीक है, और उसको मैंने तांगे के नीचे आने से बचाया था। मैं बार बार पूछता था कि तेरे तेरी कुड़माई हो गई क्या, वो बोल वो धत कहकर भाग जाती थी। एक दिन जब मैंने पूछा तो वो बोली कि हाँ हो गई मेरी कुड़माई, ठीक है, देखते नहीं हो सालू रेशम के सालू ओढ़ी हूँ वगैरह वगैरह। ये सारा बात जो है ना लहना सिंह को याद आने लगा, ठीक है। अब देखिए लहना सिंह की जो आखिरी इच्छा थी ना, आखिरी इच्छा समझिए, लहना सिंह की आखिरी इच्छा थी कि जब वो मरे ना तो अपने भाई कीरत सिंह की गोद में मरे। लहना सिंह की आखिरी इच्छा, अंतिम इच्छा क्या थी कि जब वो मरे तो अपने भाई कीरत सिंह की गोद में उसका सर हो और वो आंगन में मरे, जहाँ पर वो आम का पेड़, लहना सिंह जो है ना अपने आंगन में आम का पेड़ लगाया रहता है, ठीक है। तो इनकी इच्छा थी कि आंगन में अपने भाई कीरत सिंह की गोद में मेरी मौत हो और सामने आम का पेड़ रहे। लेकिन ये कहाँ पर थे लहना सिंह, जहाँ पर लड़ाई हो रहा था लुधियाना में थे। और उसके बाद से पानी मांग रहे थे वजीरा सिंह से, तो वजीरा सिंह पानी ला कर दिया और लहना सिंह लहना सिंह को लगा ऐसा कि ये वजीरा सिंह नहीं है, इनका भाई कीरत सिंह है। लहना सिंह को क्या लगा, वजीरा सिंह नहीं है ये, अब उनका भाई कीरत सिंह है। तो लहना सिंह जो है ना, अब उनकी आंख में आंसू था, अंतिम मतलब इनका समय चल रहा था, अब ये मरने ही वाले थे। तो लहना सिंह बोले कि भाई तुम कीरत सिंह हो, ठीक है। अब जो है ना वजीरा सिंह अब ये क्या बोलता है, ये भी क्या, ये भावुक हो गया था लहना सिंह की हालत को देखकर, तो ये झूठ बोल दिया वजीरा सिंह की हाँ मैं ही हूँ तुम्हारा भाई कीरत सिंह। उसके बाद से लहना सिंह बोला कि कीरत सिंह मेरे भाई, तुम मेरा सर जो है ना तुम अपनी गोद में रख लो, ठीक है। तो वजीरा सिंह ये था, अब ये क्या किया, लहना सिंह का सर जो है ना अपने गोद में रख लिया और लहना सिंह को ऐसा लग रहा था कि इनका भाई है कीरत सिंह, ठीक है। अब इनका आखिरी वक्त चल रहा था, लहना सिंह बोल रहा था कि देखो कितना अच्छा सामने पेड़ खड़ा है आम का। इनकी आखिरी इच्छा थी ना कि आंगन में मैं अपने भाई की गोद में सिर रख कर मरूँ और सामने वो आम का पेड़ हो जो मैं लगाया हूँ आंगन में। तो इनको ऐसा लग रहा था कि मतलब कीरत सिंह की गोद में इनका सर है और सामने क्या है, पेड़ है, ठीक है। और इस तरह जो है ना अंत में लास्ट में अब क्या हुआ, लास्ट में आप लोग का चैप्टर ख़त्म हो जाता है और लिखा गया है कि फ्रांस और बेल्जियम अड़सठवीं सूची मैदान घाव से मरा नंबर सतहत्तर सिख राइफल्स जमादार लहना सिंह, ठीक है। जमादार जो लहना सिंह था उसकी मौत हो जाती है और ये न्यूज़पेपर यानी कि अखबार में भी छाप दिया जाता है कि फ्रांस और बेल्जियम अठारह अड़सठवीं सूची मैदान घाव से मरा नंबर सतहत्तर सिख राइफल्स जमादार लहना सिंह, उसकी मौत हो जाती है। तो यहीं पर हो जाता है आप लोग का कहानी पूरी तरीके से कंप्लीट। I think आप लोगों को समझ में आया होगा। अब जो इसका सेकेंड पार्ट आएगा दूसरे चैप्टर का जो है ना सेकेंड पार्ट आएगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगी chandradharsharmaguleri के बारे में पूरी डिटेल्स, यानी कि लेखक के बारे में आप लोगों को जानना ज़रूरी है क्योंकि उससे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पक्का है कि पूछेगा। अब ज़रूरी नहीं कि सिर्फ ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव भी पूछ सकता है, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट चैप्टर 1। लेखक के बारे में मैं आप लोग को पार्ट 2 के वीडियो में बता दूँगी, ठीक। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए और चारों तरफ शेयर कीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।